Mona Lisa इटालियन कलाकार लियोनार्डो दा विंची द्वारा बनाई गई एक आधी लंबाई वाली पोर्ट्रेट पेंटिंग है। पेंटिंग में महिला की पहचान अज्ञात है, लेकिन व्यापक रूप से यह माना जाता है कि वह फ्लोरेंस, इटली की एक रईस लिसा घेरार्दिनी है। माना जाता है कि mona lisa को 1503 और 1506 के बीच चित्रित किया गया था। पेंटिंग महिला के चेहरे पर रहस्यपूर्ण मुस्कान के लिए प्रसिद्ध है, जो बहुत अधिक अटकलों और व्याख्याओं का विषय रही है। Mona lisa पेरिस, फ्रांस में लूवर संग्रहालय में स्थित है और यह दुनिया में कला के सबसे अधिक देखे जाने वाले कार्यों में से एक है। पेंटिंग को पुनर्जागरण कला की सबसे बड़ी कृतियों में से एक माना जाता है।